नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, हम बात कर रहे थे बुध की, बुध के सभी राशियों में फलों की, और उसमें अब तक मैंने आपको मेष राशि से लेकर सिंह राशि वालों के फल बता दिए थे। और आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आगे की राशियों की। तो शुरुआत करते हैं कन्या राशि से। कन्या राशि में बुध कैसे परिणाम देता है, ये निर्भर करता है बुध की स्थिति पे, क्योंकि कन्या बुध की ही राशि है। यहाँ बुध उच्च का होता है, इसलिए निश्चित रूप से बड़े ही सुंदर परिणाम प्राप्त होते हैं। कुंडली में बुध का प्लेसमेंट अगर अच्छा हुआ और कोई पाप प्रभाव ना हुआ तो फिर बुध बलवान होगा और तब बुध की समस्त विशेषताएँ और गुण इस राशि को प्राप्त होंगे। प्रायः जातक सुंदर, आकर्षक व्यक्तित्व का धनी, सुंदर नेत्रों वाला विद्वान, वाकपटु, सद्गुणी, विवेकी, मेधावी, सामाजिक, अत्यंत धनवान, व्यवहारिक, व्यापारिक और कारोबारी बुद्धि वाला, शिक्षा में सफल, ज्योतिष, गणित, खगोल शास्त्र में निपुण, लेखक, तर्कशील और सफल जीवन जीने वाला होता है। प्रायः इस राशि में बुध के बहुत सुंदर परिणाम देखने को ही मिलते हैं। कन्या राशि का बुध जातक में धैर्य देता है। व्यक्ति गहन रूप से चिंतनशील होता है और एकाग्रता के साथ अपने लक्ष्य की ओर बढ़ता चला जाता है। व्यक्ति के विचारों में ठहराव प्राप्त होता है, क्योंकि कन्या राशि पृथ्वी तत्व की राशि है, इसलिए व्यक्ति को परफेक्शन दिलवाती है। जातक बहुत मेधावी, विद्वान, तीव्र बुद्धि का, तर्कशील में कुशल और सूक्ष्म अवलोकन की क्षमता वाला होता है। गहनता होती है उसमें, नई सोच का धनी होता है, व्यवहार कुशल और उत्कृष्ट शैक्षिक उपलब्धि प्राप्त करता है। जातक को गणित, विज्ञान, ज्योतिष, वाणिज्य, दर्शन, तर्कशास्त्र आदि में गजब की रुचि होती है। ये जातक वाकपटु होते हैं, अच्छी लेखन और कला क्षमता वाले होते हैं। इनकी कम्युनिकेशन स्किल भी बहुत अच्छी होती है। प्रायः ये लोग अच्छे राजनीतिज्ञ, कूटनीतिज्ञ, वैज्ञानिक, शोधकर्ता, गणितज्ञ, व्यापारी, अकाउंटेंट और सेल्समैन, लेखक, शिक्षक, पत्रकार और ज्योतिषी होते हैं। और अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वायु तत्व की राशि है, जिसका स्वामी होता है शुक्र। बुध का मित्र होता है शुक्र। तुला से नौवें और बारहवें भावों का स्वामी होता है, इसलिए बुध सभी प्रकार से अच्छे फल देने वाला ही होगा। जातक भौतिक जगत में खूब राइज करता है। वह सामाजिक शिष्ट, उत्सव व मनोरंजन का शौकीन होता है। वह सामाजिक होता है, सुंदर शरीर वाला होता है, विवेकशील, कला का पुजारी, तर्कशील, मधुरभाषी, खर्चीला, अनेक आय के स्रोतों से धन कमाने वाला, विद्वान, साधु संतों का आदर करने वाला, समाज सेवी, व्यवहार कुशल और अत्यंत न्यायशील होता है। ये व्यक्ति साफ और स्पष्ट बोलने वाले होते हैं, लाभ हानि पर बहुत ध्यान रखने वाले होते हैं और विश्वासी होते हैं। तुला का बुध जातक को प्रायः शुभ फल ही प्रदान करता है, लेकिन कुंडली में बुध और शुक्र की प्लेसमेंट अच्छी होनी चाहिए। ये जातक प्रज्ञावान, संयमित, व्यवहारिक, भौतिक सुख साधनों में उन्नति प्राप्त करने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति तर्क में कुशल होते हैं। ये न्यायप्रिय, प्रैक्टिकल एटीट्यूड के होते हैं, व्यापार और कारोबार में निपुण होते हैं। इनका रुझान कला, साहित्य, संगीत और भाषण आदि में होता है। इनकी भाषा शैली बहुत अच्छी होती है और उसमें ये पारंगत होते हैं। इस राशि में बुध को संतुलन प्राप्त होता है। ये लोग प्रायः बहुत डिप्लोमेटिक, तार्किक, एडजस्टिव नेचर के होते हैं। ये आर्थिक रूप से भी बड़े प्रबल होते हैं और बहुत अच्छा राइज करते हैं। प्रायः ये लोग व्यापार, शिक्षण, बैंकिंग सेक्टर, शेयर मार्केट, राजनीति, पत्रकारिता, फैशन, कला, अभिनय, साहित्य, मनोरंजन आदि के फील्ड में ज़्यादा सफल रहते हैं। इसके अलावा न्याय विभाग और इलेक्ट्रॉनिक्स के फील्ड में, उद्योग आदि में भी ये बहुत सफलता अर्जित करते हैं। मित्रों, यहीं वाणी को विराम दूंगा। कल के वीडियो में मैं शेष राशियों के फल कहूंगा। तब तक आप सभी को जय जय सिया राम। नमस्कार।